दोस्तों Google Adsense में एक नोटिफिकेशन हो रहा और उस नोटिफिकेशन के बाद से बहुत सारे यूट्यूब क्रिएटर परेशान हो चुके हैं। जितने भी वेबसाइट यूज़र हैं वो भी परेशान हो चुके हैं कि यहाँ पे करना क्या होगा। बहुत सारे लोग डर गए हैं कि यहाँ पे एक्शन पे क्लिक करना होगा या फिर डिसमिस पे क्लिक करना होगा और मुझे कमेंट्स करके बता रहे हैं कि सर इस पे एक प्रॉपर वीडियो बना दीजिए। मैं दोस्तों Google Adsense से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ, जो कि मुझे समझ में आया कि इस पर भी एक वीडियो बना करके और आप सभी लोग को समझा देना चाहिए कि आखिर ये नोटिफिकेशन क्या कह रहा है, आपको करना क्या है। दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट्स करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दें इसी तरीके के नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के लिए। सबसे जब आप Google Adsense ओपन करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे एक नोटिफिकेशन शो होगा, जो कि यहाँ पे मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ। To start earning from AdSense you need to add your payment info and connect your site, और उसके आगे एक्शन होगा और डिसमिस होगा। सिंपल सा चीज़ है कि एक्शन होगा या डिसमिस होगा। अब यहाँ पे बहुत सारे यूट्यूब क्रिएटर करते क्या हैं, यहाँ पे जो साइट का ऑप्शन है, एड साइट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ जाता है एड साइट का। उसके बाद से ये क्या करते हैं कि अपना यूट्यूब का जो चैनल का यूआरएल होता है ना, वो यहाँ पे डाल करके और सेव कर देते हैं, जो कि रॉन्ग है। अगर आप यूट्यूबर हैं तो बिल्कुल भी आपको ये काम नहीं करना है। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है वेबसाइट, तो ये जो भी इंफॉर्मेशन है उसके बारे में हम बताएं आपको कि अगर आप के Google Adsense में ये इन्फॉर्मेशन आ रहा तो आपको दो चीज़ पे फोकस करनी होगी। पहले तो जूम कीजिए, जूम करने के बाद से तीन लाइन पे जाइए, तीन लाइन पे जाने के बाद से यहाँ पे पेमेंट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे पेमेंट इन्फॉर्मेशन जो है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आपके पास जो इन्फॉर्मेशन आपने फुलफिल किया है तो आपको अपने पैन कार्ड या फिर आ, पासपोर्ट होगा उससे आपको मिला लेना है कि जो भी आपने पेमेंट डिटेल्स जो है अगर सही तरीके से फुलफिल किया है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो मैनेज पेमेंट मेथड का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा, आपका नाम, पता, एड्रेस, बैंक डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगा। आपको अपना जो भी बैंक डिटेल्स है उसे यहाँ पे देख लेना है, मिला लेना है कि कहीं आपने गलती तो नहीं की है कहीं। बिल्कुल बेसिक चीज़ है जो मैं बता रहा हूँ आपको कि अगर आपका बैंक डिटेल्स कुछ और है और यहाँ पे आपने कुछ और डाल रखा है तो गलत हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ मिला लेना है, नाम, पता, एड्रेस वगैरह सब सारी चीज़ मिला लेनी है। उसके बाद से आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ पे हम बैक चलते हैं। ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितने वेबसाइट यूज़र हैं उनके लिए भी। तो यहाँ पे जब आप बैक जाएंगे तो यहाँ पे to start earning from AdSense का जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्या करना है कि अगर आप वेबसाइट यूज़र हैं और आप Google Adsense से पैसा कमाना चाहते हैं, आपका क्राइटेरिया पूरा हो चुका है, तब जाकर के आपको एक्शन वाले आइकन पे क्लिक करना है। और वहाँ भी क्लिक करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको जो भी वेबसाइट का होगा ना डिटेल्स, यानी कि जो लिंक होगा, जो भी आपके वेबसाइट का लिंक होगा, आपको ऐड साइट पे क्लिक करके और यहाँ पे डाल देना है और सेव कर देना है। उसके बाद से आपको वहीं पेमेंट वाले मेथड पे जाना है, आपको अपना नाम, पता, एड्रेस, जो नाम होगा बैंक डिटेल्स का, वो सारा जानकारी मतलब कि सही जानकारी वहाँ पे फुलफिल करना है। उसके बाद ये जो है ना आप इसको डिसमिस कर देंगे बैक जा करके, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ लिख रहा कि अगर आप Google Adsense से पैसा कमाना चाहते हैं, you need to add your payment information, payment information आपको यहाँ पे डालना होगा, ऐड करना होगा।
उसके बाद से एंड कनेक्ट your site, उसके बाद से आपको अपना वेबसाइट जो है वो डालना होगा। कुल मिलाकर के आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, ये यूट्यूबर के लिए तो बेसिक है ही नहीं, यूट्यूबर आप, आप हैं तो आपको यहाँ पे डिसमिस कर देना है। अगर आपका वेबसाइट है, वेबसाइट यूज़र है तो जा कर के आप यहाँ पे ऐड साइट करें, नहीं तो इसको डिसमिस ऊपर से करके और बैक हो जाए। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा?